आता है जो तूफाँ आने दे, कश्टी का खुदा खुद हाफिज है, मुम्किन है कि उठती लहरों में बहता हुआ साहिल आ जाए वाह, खुब सूरत, जिन्दगी, खुदा, तूफाँ, लहरे, साहिल, क्या ये सब इतना आसान है? आसान, मुश्किल, सच, जूट, अच्छा, बुरा, इसी गुफटगू के लिए तो आज बैठे हैं, जी, और अपने सभी शोताओं का खैर मक्तम करते हुए, वेलकम करते हुए, आप सबसे मुखातिब होते हुए, आज के विशे को आपके साथ शेयर करते हैं, जो है, तब अच्छा, खुदा की रजा, गौद्स विल, जी हां, गौद्स विल, and गौद्स विलिंग, we are recording this episode of Voice Divine, मैं हूँ आपका साथी और दोस्त, राकेश, मैं पंकर्ज, नमस्कार, धन्य दंकार. राकेश जी, गौद्स विल, रभू इच्छा, क्या है प्रभू इच्छा? जब कुछ अच्छा होता है, तो इंसान खुद को क्वेडिट देता है, मैं कीता, और जब कुछ ऐसा होता है, जो लगता है कि ठीक नहीं है, ये नहीं होना चाहिए था, तो ये जो सबसे बड़ा सवाल है, वाइ मी, when we say this, because we don't like something that has happened, क्या है ये? पंकत जी जहां तक हमने सद्गुरू से भी सीखा, और संतों की वानी से भी, या जीवन की अनुभव से भी कह सकते हैं कि सीखा, जब हम God's will की बात करते हैं, ईश्वर की इच्छा, तो ईश्वर एक पिता है, मा है, एक पेरेंट है, and what is the will of a parent? It is always the best for the child, absolutely, और अब पेरेंट अगर बच्चे को डांट रहा है, समझा रहा है, तो वो पेरेंट की विल है, बट उस विल के अंदर छुपा हुआ भाव यही है कि बच्चा सुदर जाए, ये बच्चा नेक बन जाए, अच्छा बन जाए, और जब पेरेंट टॉफी लेकर Segregate as good and bad, जबकि सब कुछ ही ईश्वर की रजा है, and everything is taking us towards being divine, जी, I can totally relate it, because 8 साल का बेटा है, और उसका 20 मिनिट का गेमिंग टाइम फिक्स किया हुआ है, तो every time वो 20 मिनिट के बाद है, जब लेते हैं तो उसकी एक इस शेटमेंट होती है, आप बहुत गंदे हो, मुझे ल अलपगय, इसलिए जीव को अलपगय कहा गया, because we can't see the entire picture, we can't see the larger canvas, जी, इसलिए अलपगय होने के नाते हम सब कुछ नहीं देख पाते, और अज्यूम करना शुरू कर देते हैं, कि ये ऐसा हुआ, ये वैसा हुआ, ये अच्छा हुआ, ये बुरा हुआ, ये सही है, ये ग अच्छे बुरे सजूट बना लेते हैं, और उसी क्यादार पर हम कहने लगते हैं, कि ये गौद्स विल अच्छी है, ये गौद्स विल बुरी है, जिवकि जिवर्यूम कर देख एफूआ, ये अच्छे बुरे का किया, सब किछ पूरा, जी, रकेश ची मुझे लगता है कि यहां सबसे बड़ा रूल है सद्गुरू का हमावी लाइफ में, क्योंकि अक्सर परमात्मा के साथ विश्टा एक बहुत सीमित सा बना लिया जाता है, कुछ एक नियम का, या कुछ सिर्फ एक मांगने तक का, और वो डिस्टेंस के कारण वो फेथ इस्टैबलिश नहीं हो करता है जगत का तू सबका अधार और इस निराकार के भाने में, इस निराकार के नियम में जो कुछ मी मेरे लिए हो रहा है वो बेस्ट है, तो जब ये फेथ इस्टैबलिश हो जाता है, उसके बाद आप इस अवस्था में आते हो, जैसा कि आपने कहा, पूरे का किया सब क जी सकते हैं, जो संपूर्ण अफ्तार बाणी में लिखी है, कि जो कुछ भी रब कर देंदाए, इसनू मिठा लगदाए, पर किसनू, जिस्ते दिलविच, चौवी कंटे, नाम दा दीवा जगदाए, क्या बात है, पंकर जी आपने रोशनी की बात कर दी, दिये की बात कर पर से जो प्रकाश की यात्रा है, वो तो सद्गुरु के द्वारा ही संपन होती है, और आएए, शोताओं को जोड़ते हैं, सद्गुरु के पावन शब्दों के साथ, सद्गुरु माता सुदीक्षाजी महाराज के पावन प्रभचन, जिए हर एक जो ये मुक्त आत्माएं हैं, उनकी जिन्दगी से इंस्पिरेशन लेनी, सिक्षाई लेनी, कि कैसे अपने जीवन पे वो कभी भी जब जिन्दगी ने उनके आगे किस प्रकार के भी टेस्ट रखे, तो कभी उन्होंने ये नहीं अरदास करी, कि टेस्ट ना हमसे लि कहीं वो कायरता भी है, अगर इतना स्ट्रॉंग हमें ब्रह्म ज्यान मिला है, तो बस यही कि हर टेस्ट आए और जरूर आए, और हमारा किरदार ऐसा हो, कि वो टेस्ट को हम निरंकार के उपर ही ध्यान लगाके, उसी के सहारे से वो टेस्ट भी पास करें, तो ये अरदास कि बिना पर्चे के पास ये अगर किसी की सोच है, तो अब थोड़ी उस सोच को इवॉल्व करें, और बोलें कि ये निरंकार जो टेस्ट देना है लाइफ में डालो हमारे आगे, और साथ ही इतनी मजबूती हमें देना, अपना विश्वाश देना, कि फिर वो परीक्षा मे हम आपकी सिखलाई से ही पास हों, तो दातार जहां हर एक को ऐसा जीवन दे, जो जीते जी ही मुक्ती के हगदार हो जाएं, जो अपनी भक्ती को इतना प्रबल कर जाएं, कि ये शरीर हो या ना हो, वो जिन्दगानी मुबारक हो. रकेश जी, सद्गुल मातर जी की विचार सुनने के बाद एक कोट चो कहीं पड़ी वो जहन में आ रही है, God has a plan, trust it, love it, enjoy it, साथ ही एक और खयाल आ रहा है, जब दुख आता है, विप्रीत परिस्थितियां आती है, मानिए, जेब में एक पैसा नहीं है, और हजारों लाख के खर्चे सामने खड़े हैं, सेल पे करजा है, कोई अपना नियर और डियर वन जिन्दगी से चला जाता है, खास तो आल पर जब कोई बहुत यंग एज में चला जाता है, कोई ऐसी लाएल आज बिमारी हो जाती है, किसी का डिवोस हो जाता है, कोई विश्था तूट जात होता है, या किसी का मान से कि या शाविविक उत्पीडन जब होता है, तो ऐसे में ये वज़ा ये परफेक्शन इस प्लान की दिखाई नहीं देती है, ट्रस्ट आता नहीं है, वो कैसे हो, पंकर जी आप बिलकुल सही कह रहे हैं, जब मुसीबत का वक्त आता है, उस समय इस गुर्बानी के अंदर शबद आता है, तेरा किया मीठा लागय है, यानि कि ये मीठा होता नहीं है, इसका किया, इसका भाणा, रंकार का, ईश्वर का, अल्ला का, घौड का, वहे गुरू का, जो भाणा है, जो ये वर्तता है, वो कई बर बहुत कठिन होता है, और इसलिए ये अरदास की गए, कि हे प्रभू पर्मात्मा, हे सचे पाच्छा, आप मुझे बल, बुद्धी, विवेक देना, कि आपका भाणा, आपका किया हुआ, मैं मीठा करके मान सकूँ, यानि कि आप ये कहना चाहिए, कि मीठा होता नहीं है, मीठा लगने लगता है, येस, पेन is never comfortable, बट पेन is inevitable, पेन is a constant part of our life, and पेन is good, पेन is a wake-up alarm, कि उठो और कहीं न कहीं कुछ खराबी है, उसको ठीक करो, तभी तो पेन होती है बोडी के अंदर, और हम डॉक्टर के बास आते हैं, ठीक करा लेते हैं, और जिसे कहा कि पेन is inevitable, बट सफरिंग इस ऑप्शनल, तो हम सफर करते हैं या नहीं करते हैं, यह हमारे उपर नरपर करता है, हम किस तरीके से उसको perspective में लेते हैं, और जब हम ईश्वर का, जैसे पहले बात हुई, हम अलपग्य हैं, जब हम जान जाते हैं, समझ जाते हैं, सद्गुरू के कृपास से कि ईश्वर सरवग्य है, यह सब क बहाव आता है फिर जैसे पहले आया था सद्गुरु ने पहले तो connect किया और अब connect के बाद मुझे observer बना दिया अब मैं साक्षी हो गया now I am in the role I am playing a role but I am still not in the picture अब मैं बहार खड़ा हो के साक्षी भाव से अपने आपको देख रहा हूँ I am looking at myself as my true self और अब जो भी उतार चड़ा उस role के अंदर उस किरदार के अंदर हो रहे होंगे उनसे मैं प्रभावित होना शायद काम हो जाता हूँ तो आपने कहा myself यानि कि बिना अपनी असलियत को जाने बिना अपने real self को जाने ये खुद को बाहर निकाल लेना खुद को साक्षी बना लेना पॉसिबल नहीं है अबसुल्यूटली तो बिना ब्रहम ग्यान के ये हो ही नहीं सकता और इसलिए हम बार बार शुक्रिया अदा करते हैं सद्गुरू का कि आपने हमें ब्रहम ग्यान दे करके हमारी आँखें कोल दी जी बिलकुल और ब्रहम ग्यान की प्राप्ति ही वास्त्विक्ता में आँखों का खुलना है और इस प्राप्ति के बाद ही one can get rid of the false identities that one maintains और अपने वास्त्विक सरूप को पहचान कर आत्मिक स्थर पे जीने का परियास किया जा सकता है और फिर होता यू है कि उससे पहले जो मैं रोल्स अदा कर रहा हूँ और राकेश जी कभी कभी सोचता हूँ आपने इतने सावे रोल्स गिनवाई है तो एक इंसान इतने सारे रोल्स कैसे जस्टिफाइगा वे भाई, कितना लोड है, कितना बर्डन है तभी तो लोड है, क्योंकि इतने सारे रोल्स के अंदर अपने आपको एक जंजाल बना करके फसा लिया है So the moment you come out, you are free, you are light Exactly, और जैसे स्वामी वेका नंजी ने भी कहा I am not a drop in the ocean, I am an entire ocean in a drop Beautiful वो आगे की यात्रा करते हैं और सुनते हैं संपून अवतारबानी का ये शबन रंग हरी दे, रंगे आजेडा संपून हरी दे, रंगे आजेडा जो कुछ हुन दै हो जाए पावे, दिल नूए दे गम नहीं जो कुछ हुन दै हो जाए पावे, नाम बिना कोई कम नहीं रंग हरी दे, रंगे आजेडा जो करदा जा कैदाए जो कुछ वी रब कर दे दाए इसनू मीठा लग दाए जिस दे दिल विच चोवी कंटे, नाम दा दीवा जगदाए रंग हरी दे, रंगे आजेडा जो करदा जा कैदाए संत आए ले एसे थातों एसे वीच समावड गे एते हस हस जीवन कट ले आगे इसत पावड गे रंग हरी दे, रंगे आजेडा जो करदा जा कैदाए संत आलों वट आणा संतों रब दीवट आए कहे अबतार हरी हरे अंदर खुन्दा पेद ना पाई ए खुन्दा पेद ना पाई ए रंग हरी दे, रंगे आजेडा जो करदा जा कैदाए राकेश जी जब गौड्स विल की बात कर रहे हैं, प्रभू इच्छा की बात कर रहे हैं, जी तो सबसे मुश्किल बात जो इसके साथ जुड़ी है वो है व्यवारिक पहलू कहना एक तरफ, रहना एक तरफ तो ऐसे में जब कोई ऐसे महत्माओं का जीवन देखते हैं, उनका संग करने को मिलता है, जिन्होंने जीवन में बहुत से उतार चड़ाव देखे हूं और तब भी एक conviction, एक विश्वास के साथ निवाकार के किये को accept किया हूँ happily, वो acceptance के भाव के साथ एक forced acceptance नहीं है, graceful acceptance, तो उनके जीवन से बहुत कुछ सीखने को मिलता है, तो ऐसे ही एक महत्मा आज हमारे साथ हैं, अदर्निय बहें डॉक्टर प्रवीन खुलर जी, Secretary Headquarters, स प्रवीन जी, आपको आज स्टूडियो में देखकर के बहुत हर्श हो रहा है, हलाकि बच्पन से ही आपको एक बड़ी बहन के रूप में, गुर्सिक के रूप में मैंने देखा और अब्जर्व किया, और मुझे कल की तरह याद है वो वाकिया, जो सब के लिए बहुत जी, और हम सब निवासी अफ्तार अंकलेव के जानते हैं कि कैसे वो बच्चा स्कूल की बस से एक्सिदेंट हुआ और वो जोती-जोत समाए उस समय आपको देखा आप बिलकुल सिथिर थे, गॉड्स विल को आपने कैसे इसको सही माना, एक्सेप्ट किया और सिथिर रह कर के सद्गुरु निरंकार के भाणे में रहने की वो कौन सी क्या भाव था उसमय, what was going inside you? I think during those days and even now, जो संत महात्माओं की, जो परमादर्निय चड़ा साब की, अफ्तार इंकलेव के सभी संतों की जो संगत मिलती थी, उस संगत का इतना विश्वास, प्यार इतना था, कि लगा ही नहीं कि वो कोई घर का बच्चा है, वो पूरी संगत का बच्चा था, और संगत न ये तो अगर बच्चा एक है, लेकिन तेरे सारे बच्चे हैं, ये देखो, उन्होंने संतनंकारी पूब्लिक स्कूल अवतार इंकलेव के सारे उसी क्लास के बच्चों को मेरे घर के सामने खडा कर दिया, on the same day, when the dead body of that child was lying in my home, and अधन्य चड़ा साब बच्चा बच्चा ब जिन्होंने बहुत निरंकार की रजा में रहना सिखाया, और क्योंकि ये भी साथ-साथ में दिमाग में चल रहा था, कि हमारा पहला प्रण है, तन्मंधन निरंकार का है, ये जब चाहे ले सकता है, जब चाहे दे सकता है, तो ये किसी ना किसी दिल में ये बात दिमाग में च्छाई होई थी कि यह तन्मंधन इसी का है इसी ने लिया है तो why not to give back the things gracefully to him क्या बात है यानि कि आपकी नजर बदल गई आपका perspective भी चेंज हो गया कि सारा संसार ही मेरा है सिर्फ यह बच्चा ही मेरा नहीं है जैसे एक शायर की मुझे वो बात याद आ रही है कि नजर नमाज नजरिया सब कुछ बदल गया जिस दिन से इश्ख हुआ खुदा बदल गया प्रवीन जी जब ऐसी कोई परिस्तिती जीवन में आती है जब ऐसी ख़बर कोई मिलती है तो I guess there is a disbelief about such news और लगता है कि नहीं यह नहीं हो सकता तो आपको जब यह ख़बर मिली जब यह परिस्तिती सामने आई तो आप कैसे उस समय पर मात्मा की बजा में रह पाए क्या आपकी अवस्था थी I don't know what power Sadhguru gave me on that spur of moment when I heard that news that your son is not no more and immediately the words which came out from my mouth it's not my mouth it was given by the Sadhguru and Nirankar I told everybody, बहुत सारे महत्मा थे उन दिनों में खड़े हुए थे सारे और मेरे मुख से यही निकला कि देखो कोई आंसू नहीं बहाएगा क्योंकि हमारा Golden Jubilee समागम होने जा रहा है तो हमें बड़ी खुशी से मनाना है क्योंकि दो महीने पहले ही चड़ा साफ के साथ टोर किया था USA का और महां पे बढ़िया खुशिया मना के सब को बुला बुला के आए थे कि हमारा Golden Jubilee समागम आने वाला है तो आट टाइम आई वस वेरी मच इन पीस और बिस पंकर जी कितनी कमाल की बात है कितनी विचित्र और कितनी प्रेणा दाय के बात है जी बिलकुल मैं अभी जब अधर्मिय प्रवीन भेंजी को देख रहा हूँ तो honestly I'm getting goosebumps बिकरस जितनी सहष्टा से ये उस event को उस happening को बयान कर रहे हैं honestly I can see Sadhguru's grace all over ये Sadhguru की बक्षिश ही है कि इतनी सहष्टा और इतनी acceptance एक ऐसे event की नमकार के किये की गुर्सिक के जीवन में हो पाए और वास्तविक्ता में वो भी जो बातें सुनी है वो सुनने में बहुत आसान लगती हैं अच्छी लगती हैं पर उन्हें जीता जाता एक उनका रूप देखना वो कई बार कुद देखने को मिलता नहीं है असानी से वो पंक्तियां जो हमने अक्सर सुनी है कि अक्सर बंदे दी मौत ते पैंदा है रोना पांदा है मरन वेले मुबारक कोई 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 बिल्कुल बिल्कुल सही बात है और ऐसा संतों के जीवन में अनेकों बार देखने में आया जैसे हम स्वामी रामकृष्ण परमहंस की बात करते हैं तो जब उन्हें गले का कैंसर हो गया और बहुत तकलीफ होती थी लेकिन किसी को बताते नहीं थे लोग जानते थे कि वो एक पीडा से गुजर रहे हैं उनके जो भक्त थे अन्याई थे और जब परमहंस जी की तकलीफ ज्यादा बड़ी तो आखे बंड करके बस बैठ जाते थे किसी से कुछ नहीं कहते थे उनके भक्त बार बार उनसे कहते थे आप तो प्रभु के इतने निकट है वो आपकी सारी बाते सुनते है आप उनसे कहें कि वो ये रोग भगा दे आपका रोग चला जाएगा आप स्वस्थ हो जाएंगे और परमहंस जी जानते अपने वक्तों से क्या कहते थे क्या? वो कहते थे आप लोग बार बार मुझे ये ना बोले मैं इश्वर का स्मरण अपने शरीर की बिमारी मिटाने के लिए नहीं कर सकता मेरा और इश्वर का रिष्टा बहु मुल्य है वो मेरे पिता है, मेरी मा है वे जानते हैं कि मुझे क्या देना है सोच समझ कर ही ये बिमारी मुझे दी होगी उनको जो मेरे लिए ठीक लगा होगा वो करेंगे उनकी विवस्था में छेड़ चाड़ करना नादानी होगी वो जो मेरे लिए चाह रहे हैं वही ठीक होगा मैं तो बस इश्वर का ध्यान ही करता हूँ मतलब ये कह पाना कि ये बिमारी मुझे सोच समझ कर दी होगी वो भी एक ला इलाज बिमारी के लिए एक चोट भी लग जाए ना अगर तो मन में सीधा शिकायत आती है कि मेरे साथ ही होना था तो ये तो एक परफेक्ट एक्जाम्पल है कि कैसे प्रभू की वर्जा में वहा जाता है और यही एक्मिक होना है जो आज सत्गुरु माता जी अमसे चाह रहे है तो अदर्वनिय प्रवीन जी वोट आपका किसी के साथ प्यार है अगर आपका साथ किसी के साथ इश्क है तो वो तो फिर ब्लाइंड फेथ, ब्लाइंड इश्क तो वही है न कि वो जो कर रहा है बहुत अच्छा कर रहा है जैसे सत्गुरु माता स्विंदर जी भी कहते है इश्क हरकी की में बस एक ही असूल है तू मुझे कबूल तो तेरा किया सब कबूल है और ये इश्क असान नहीं है इश्क नहीं है असान kamu बस इतना समझ लीजे एक आपक का दरिया है और डूब के जाना है क्या बात है तो इस मुश्किल काम को आसान सद्गुरू की कृपा, God's Grace, सद्गुरू's Grace ही करती है, और हम उसी कृपा के साथ जुड़े रहें, यही हर गुर्सी की निरंतरा दास रहती है, and with that, of course, we come to the end of this panel discussion, और आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, Dr. Parveen खुलर जी, आप हमारे स्टूडियोज में आए, और वोइस डिवाइन के हमारे सभी शोताओं को आपने enrich की अपनी thoughts के साथ, thank you so much, thank you so much, Rakeshji, thank you, Pankar जी, दनंकार जी, दनंकार जी, करदे, जो करदे, रब चंगा करदे, जो दिन्दा है आण दे, तूँ अपना कर्म करीजा, अपना कर्म करीजा, इनु अपने रंध वहौन दे, जो करदे, रब चंगा करदे, तेरा कर्म है इस तरतीनू सोनी सोनी रखना सूर्त एदी पुद्रत दी करके मन मूनी रखना सूर्त एदी पुद्रत दी करके मन मूनी रखना नसलांदे लई रस्ते सोने करिये यतन बनोन दे तु अपना कर्म करी जा अपना कर्म करी जा इनू अपने रंग वखोन दे जो करदै रब चंगा करदै करण करवण आपे आप मानस के कुछ नहीं है जैसा कि अभी हमने गीत में सुना जी और मंगला चरण में भी हम कहते हैं तू करता है जगत का तू सब का आधार तो राकेश जी जब सब कुछ करने वाला ये परमात्मा ही है तो यानि हमने कुछ करना ही नहीं है हमारे हाथ में कुछ है ही नहीं क्या हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएं जी हाँ ये विचार भी आता है मन में कि अगर सब कुछ करने वाला ये इश्वर है तो हम क्या कर रहे हैं वोटा भी हियर फॉर तो वंकर जी जो हमेशा से ही संतों से सद्गरू से सीखा और भगवत गीता की भी वो जो अश्लोप की वंक्तियां है तो करम का शत्त प्रतिशत 100% जो फ्री विल है वो हमें इश्वर ने दी लेकिन जो करम फल है जो उसका निर्धारन है जो उसका रिजल्ट है वो इश्वर ने अपने हाथ में रखा हम एक्जाम देते हैं स्कूल का और टीचर पेपर चेक करता है सूची अगर एक स्टूडन को ही अपना पेपर चेक करने के लिए मिल जाए जी मुझे भी अगर मेंगा मैट्स का मिल जाता न हाँ तो सौ बटा सौ देंगे अपने आपको अगर आज मैं सतर नंबर दे रहा हूँ और टीचर का हमसे कुछ परसनल गरज नहीं है टीचर के लिए सब ही बच्चे एक बराबर है लेकिन उस समय हमें अनलाइज करके वो हमें उतने ही नंबर देते हैं जितनी हमारी परफॉर्मेंस होती है और उस समय शायद बुरा लगता है कि 5 नंबर कट गए दस नंबर कट गए वीस नंबर कट गए मुझे तो steps के नंबर मिल जाने चाहिए थे मैंने formula तो लिखी दिया था मैंने points तो लिखी दिये थे उस बच्चे ने ऐसा लिखा था उसको तो दे दिया और मुझे नंबर नहीं दिये तो ऐसी अनेक judgments हम लाइफ में भी करते हैं, देखो उसको मिल गया, मेरे करम कैसे हैं, उसके करम कैसे हैं, उसने ऐसा किया, देखो उसको लाइफ में क्या मिल गया, but of course, we have to realize that the teacher, Nankar Sadhguru, knows the best and whatever is happening with us is nothing but a process of letting us grow in every aspect, every dimension of life, whether it is spiritual, whether it is social, whether it is intellectual, हर तरीके से हमारी उन्नती हो रही होती है, विकास हो रहा होता है एन्रकेश जी, while trying to find an answer to this question, I came across this beautiful conversation between Reverend Beekal जी और बाबा हरदेव सिंग जी माराज, so I'm trying to quote it as it is from गुर्देव हरदेव पातवान, जी बेकल जी ने बाबाजी से पूछा, कि ये बात समझ नहीं आती, कि जब सब कुछ करने वाला इश्वर है, जो हो रहा है इश्वर की आग्या से हो रहा है, तो फिर किसी कर्म के लिए मनुष्य को क्यों दोशी ठैराया जाता है, इसकी सजा मनुष्य को क्यों मिलती है, गुर मनुष्य को सजा ही तो नहीं मिलती, शावाशी भी तो मिलती है, यश भी मिलता है, इसकी तो आप नेचर्चा ही नहीं की। मिली इस सुतंतता के कारण ही कर पाता है, इसलिए जो कुछ हो रहा है, प्रभु आज्या में ही हो रहा है, किस कर्म का क्या फल है, ये भी दातार के विधान में ही निश्चित किया हुआ है, इसलिए मनुष्य जो जो कर्म करता है, इस विधान के अंतरगत उसे निश्चित फल बोगता है क्या बात है ये तो बाबा हरदेव सिंग जी महाराज के शब्दों ने कितनी clarity दे दी is the entire enigma of karma and God's will कितना खुबसूरती से बाबा जी ने हमें ये समझा दिया और दुनिया के लोग जो हमें कई बार जो प्रभाव होते हैं हम अपने आप सेतने परिशान नहीं होते हैं इतना लोगों के प्रभाव से हो जाते हैं people come and tell us कि ओ ओ ओ आपके साथ ऐसे क्यों हो गया आप तो बहुत अच्छा करम करते हैं why have you been suffering? तो जैसे एक शायर ने कहа कि सुनकर जमाने की बाते हैं because a challenging time वही होता है जब आप crisis में हैं और लोग आकर के आपको affect कर रहे हैं तो शायर ने कहा कि सुनकर जमाने की बाते हैं तो अपनी अदा मत बदल सुनकर जमाने की बाते तो अपने अदा मत बदल यकी रख अपने खुदा पर यू बार बार खुदा मत बदल क्या बात है एक वब्दे बस होके वेना होर किसे दी लोड नहीं कहे अफ़तार एहो जह सिखनो किसे चीज दी थोड नहीं राकेश जी मुझे ऐसा समय याद आ गया 2005 की बात है किसी कारण से हम जिस घर में वहते थे वो सेल ओफ करना पड़ा मुझे याद है जो आपने बात कही बिल्कुल ऐसा ही हुआ पड़ोसी आए कहते आपके घर में तो इतना सत्संग होता था दिन रात महात्मा आते थे आपका घर कैसे बिद्ला तो उस समय मुझे पिता जी की वो द्विड़ता उनकी वो एक सद्गुरु पे नरंकार के किये पर विश्वास देखने को मिला कि जो यह कर रहा है हो सकता है अभी ना समझा दो हो सकता है कि लगवा उपने हाथ से बनायावा घर सेल आफ करना पड़ा है पर यह बहतर जानता है और इसने अभी भी आनन्द में रखा हुआ है पहले भी रखा था आगे भी रखेगा अपसलुटली देख पर्पस अफ्रेयर इस नौट तो बेंड गॉड्स विल तो माइन बट तो मॉल्ड माइव इन तो है और जैसे हमने बात चुरू की कि सबसे पहले सद्गु के साथ या ब्रहमगयान के साथ जब हम जुडते हैं तो सद्गु हमें कनेक्ट करते हैं फिर तो हमें अब्जर्व कराते हैं एक साक्षी बनाते हैं और तीसरी जो यह मंजिल है वो acceptance की है Now I start accepting each and everything that's happening in my life or around the world without judging, without assuming, without comparing or criticizing Exactly और यह acceptance ही जिन्दगी की खूपसूरती है और रकेश जी ऐसे कई महात्मा हैं जिन्नोंने अभी जैसे हमने अदर्वनिय दॉक्टर प्रवीन खुलर जी को सुना जी ऐसे कई महात्मा है जिन्नोंने ऐसे phases देखे लाइफ में और वो डटे रहे, खड़े रहे, धन निंकार जी, जिन्दगी में जो भी ups and downs आते हैं, इनको प्रवुरजा कह देना बड़ा ही असान लगता है, पर अकसर मान पाना उतना ही मिश्किल होता है, ऐसा ही कुछ पिछले वर्ष हुआ जब दास की सिस्टर को cancer detect हुआ, डॉक्टर्स ने 6 महीने का समय दिया, ऐसी इन यूज मिलने के बाद, उन 6 महीनों का अगर एक एक दिन भी दियान करता हूँ, तो एहसास होता है कि सत्गुरु के जान से किस प्रकार सहरा मिला, वो पंक्तियां जहन में आती हैं, कि जानी काटे जान से अग्यानी काटे रोए, अब ये पंक्तियां सुनी तो कई बार पर वाके ही जब जिन्दगी में इन पंक्तियों का वो असर देखा, जब उन पंक्तियों को अपने जीवन में महसूस किया, तो सत्गुरू का शुकराना निकला। सत्गुरू ने किस प्रकार, इस निरंकार के ग्यान का सहरा देकर, इस मन को संभला। और वही सत्गुरू के जो गुर्सिक है, संत महात्मा हैं, एक परिवार की तरहा हर पल सहरा दिया। हर पल मन में वो ग्यान की जोती जगाए रखी और हर सिचुएशन में हर दिन किसी ना किसी महात्मा के द्वारा इस ग्यान का वो एहसास मन में बना रहा बाबजी की भी वो बात जहन में आती है कि जब जीवन में कोई विपरीत प्रिस्थिती आ जाती है ऐसा कोई unfortunate event हो जाता है तो हम कितना गिलाशिकवा करते हैं और कितनी ही ऐसी अच्छी चीजें हमारे जीवन में हो रही होते हैं हम शुकर नहीं करते हैं तो चहां ये ग्यान देकर सत्गुरू हर परिस्थिती में हमें स्थिर रहना सिखा रहे हैं वोहीं जीवन जीने का जो सही सिलिका है कि उतराईया चडाईया जीवन विच आंदिया ने हत होवे तेरा सिते आंके लंग जांदिया ने यो पंक्तियां अनेकों अनेकों बार सासंगुत में सुनी फर जीवन में जब महसूस की तो केबल और केबल शुकराना निकला अशीरवाद दें के इसी प्रकार प्रभू की रजा में रहते हुए पूरा ही प्रिवार जीवन का भरपूर आनंद प्राप्त करता रहे दान निंका जी शींगार लएए दुनिया सवर ही जानी खुद मूँ सवार लएए सत गुल्द सोच लेके सोचा शींगार लएए है जूठ हावी हुंदे जे सोच है हनेरी है जूठ हावी हुंदे जे सोच है हनेरी चानन च्या के आओ सच मूँ उभार लएए चानन च्या के आओ सच मूँ उभार लएए दुनिया सवर ही जानी खुद मूँ सवार लएए सदवर्दी सोच लेके सोचा शींगार लए सदवर्दी सोच लेके सोचा शींगार ले राकेश जी ये तो समझ में आ रहा है कि ग्यान ले लेने का यहां सद्कुरू के साथ जोड़ जाने का मतलब यह नहीं है कि लाइफ में सिचुएशन नहीं आएंगी जी सिचुएशन तो आएंगी आपसलूटली और चोट लगेगी तो थोड़ा बहुत दर्द भी होगा जादा भी हो सकता है कुछ समय पहले की बादा सब्सक्राइब के साथ होता है तो दुख तो हुआ कुछ तकलीफ हुई पर यह देखा है कि कुछ लोग बहुत जल्दी संबल जाते हैं और बगवान कृष्ण के सामने जब अर्जुन ने भी यह प्रशन किया कि बगवन मन की सवस्था को मैं कैसे संभाल पाऊं इसका जो वेग है वो तो आंधियों के समान बहुत तेज है और मन जब कोई तकलीफ आती है तो बिलकुल धैसा जाता है गिर जाता है कैसे संभाले और वहां भगवान कृष्ण ने कहा अभ्यासेन तु कौन तेया व्यारागेन चग और अभ्यास के लिए सद्गुरु ने कहा कि निरंतर सेवा, सिमरन और सत्संग करते रहे और इसी से जुड़ी बात अभ्यास से जुड़ी हुई दास को एक दम याद आ रही है जब डेली वरकाउट करते हैं तो एक मॉड्यूल है लग बग 30 मिनट का और उसके जो इंस्ट पर इसे जब बग 30 मिनट करते हैं लेकिन साथ में एक और बात कहती हैं कि हो सकता है आज आपको ज़्यादा समय लग रहा हो अपनी हार्ट बीट और ब्रीधिंग को नॉर्मलाइज होने में लेकिन लगातार जब आप यह एक्सराइज करते रहेंगे तो धीरे धीरे आपका जो नॉर्मलाइज होने का टाइम है वो कम होता जाएगा यू विल गेट फिटर और नॉर्मल इन लेसर टाइम ऐसे ही मन की भी आवस्ता है जब हम गुर्मत के साथ सिवा सम्राइज सत्संग करते हैं तो फटा-फट से हम वी एर इंपावर्ट तो बांस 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 अगर अभ्यास करते रहेंगे सद्गुरू के वचनों को मानने का और वहां अगर गिव अप नहीं करते हैं क्योंकि मुझे लगता है कि स्पिरिच्वालिटी एक ऐसा फील्ड है जहां थोड़ा सा असानी से मैं कहूं कि गिव अप करने की एक वो बात आ जाती है कि नहीं य सिर्फ बाते ही हैं संतों ने जी करके दिखाया और कैसे तब त्याक के साथ अपने आपको स्थिर रख करके उन्होंने एक्जेंप्लिफाय किया कि किस प्रकार से ईश्वर की रजा में रहा जा सकता है राकेश जी हमारे वोईस डिवाइन के एक एपिसोट की थीम थी अरदास प्रयास विश्वास जी तो अगर विश्वास के साथ हर पल हुदे में अरदास करते हुए हम ये प्रयास करते रहेंगे कि हमने प्रभु इच्छा में रहना है सद्गुरु के वश्णों को जीवन क आधार बना के जीना है तो ये जो फास्टर विकवरी वाली बात है जी आगेस ये सद्गुरु की बक्षिस से जीवन में आ सकती है जी हाँ और उठना पड़ेगा करम करना होगा उद्दे में ही सिद्देंती कारियानी ना मनौर्थ है और जैसे एक बड़े कमाल की बजाकि में ही पड़े रहे और कंप्लेसेंट हो जाएं अच्छे ठीक है कल देखेंगे तो अब सद्गुरु माताजी ने हमें कुछी दिन पहले जो सत्संग ऑनलाइन हुआ उसमें बताया तो हमारा अगला सेग्मेंट भी कुछ ऐसा ही है जिसमें विवेक के मोती बिखर रहे है ज आफ विस्टम अगर हम सीखना चाहीं तो महाभारत देख रही थी आपने भी देखा होगा उसका एक प्रसंग जो याद रहे गया है वही आपसे साजा करना चाहती हूँ महाभारत की कहाने में एक प्रसंग आता है जब पांडव वन में होते हैं और उन्हें बहुत प्यास लगी होती है तो वहाँ जल लेने गए पांडव से एक यक्ष देउता प्रश्न करते हैं प्रश्नों का उत्तर ना देने की वज़ा से सभी भाई एक एक कर अजेत होते जाते हैं तो आखिर में युद्रिष्टिर यक्ष के उन प्रश्नों का उत्तर देते हैं वो प्रश्न और उसके उत्तर बहुत ही महत्तुपूर्ण है जिंदगी के लिए बेहद जरूरी उन्ह प्रश्नों उत्तर में से कुछ प्रश्न और उसके उत्तर मैं लेकर आई हूँ यक्ष युद्ष्टिर से प्रश्न करते हैं कौन हूँ मैं युद्ष्टिर जवाब देते हैं तुम ना शरीर हो ना इंद्रियां ना मन और ना ही बुद्धी तुम शुद्ध चेतना हो जो स दर्व साक्षी है, मुझे लगता है कि हम सभी को ये सवाल खुझ से पूछना चाहिए, क्या मैं शरीर हूँ जो मौत के साथ नश्ट हो जाहेगा, क्या मैं ये आँख, कान, नाग, मोह और इंद्रिया हूँ, नहीं न, हमें हर पल ये एहसास होना चाहिए कि मैं आत्मा हूँ और इस चेतन सत्ता का अंशु जो सदेयों रहने वाली है, यकीन मानिए, ये एहसास आते ही दुख खत्म हो जाते हैं। यक्ष फिर पोचते हैं, जीवन का उद्देश क्या है? युदिशिर कहते हैं, जीवन का उद्देश उसी चेतना को जानकर जीवन मृत्तु के बंधन से मुक्त होना है। सच भी तो है, हम अकसर जीवन का उद्देश धन कमाना, प्रसिधी और समरिधी पाने को बना लेते हैं। लेकिन हम भूल जाते हैं कि ये सब यहीं छूट जाएगा। कुछ और भी है, जो इस जीवन के बाद भी है। वही जानना सही मायने में कुछ जानने जैसा है। यक्ष पूचते हैं संसार में दुख क्यों है। युदिश्चिर कहते हैं संसार में दुख का कारण लालच, स्वार्त और भै है। सच मुझ, अगर देखा जाए, तो अंतहीन ख्वाइशें, लोब, लालच और खुदगर्जियां ही तो हमारे दुख की वजहें हैं। अगर हम आज अपने परिष्थिती से संदुश नहीं है न, तो फिर कभी भी नहीं होंगे। यक्ष फिर पूँचते हैं, ईश्वर का सरूप क्या है? यक्ष पूचते हैं, यक्ष पूचते हैं, वो संसार की रचना, पालन और संघार करता है। योधिश्टिर जवाब देते हैं. यक्ष फिर परश्ण करते हैं, यदि इश्वर ने संसार की रचना की, तो फिर इश्वर की रचना किस ने की? योधिश्टिर उतर देते हैं, वो अजन्मा, अजर, अमर और अकारण है. यक्ष पोजते हैं सुख और शान्ती का रह से क्या है योद्रिक्षिर कहते हैं सत्य, सदाचार, प्रेम और शमा ही सुख का कारण है अगर देखा भी जाए तो बुरा विवहार करके इंसान कभी भी सुखी नहीं रह सकता किसी से बदले की भावना रखने वाला भी सदेयो दुखी ही रहता है अगर इंसान को इंसान से प्रेम नहीं है तो भी इंसान कभी भी सुखी नहीं रह पाएगा यक्ष फिर पोचते हैं सच्चा प्रेम क्या है? युदिष्टिर कहते हैं सोयम को सभी में देखना, सर्व व्याप्त देखना और सभी के साथ देखना ही सच्चा प्रेम है मुझे लगता है यहाँ पर युदिष्टिर ये कह रहे हैं कि सभी के प्रति समवेदना और करुना का भाव रखना दूसरों के दुखदर्द और उसके परिष्टितियों को महसूस करना, खुद को दूसरों की जगहां रखकर सोचना और सभी में परमात्मा को देखना ही सच्चा प्रेम है यक्ष पूछते हैं बुद्धिमान कौन है? युदिश्चिर कहते हैं, जिसके पास विवेक है, जो सोच विचार कर किसी बात के निश्कर्ष पर पहुचता है, वही बुद्धिमान है नरक क्या है? यक्ष ने पूछा इंद्रियों की दास्ता ही नरक है युदिश्चिर ने कहा जागते हुए भी सोया हुआ कौन है यक्षने पूछा जो आत्मा को नहीं जानता वो जागते हुए भी सोया है युदिश्चिन ने कहा सारी दुखों का नाश कौन कर सकता है यक्षने फिर पूछा युदिश्चिन ने कहा जो सब छोड़ने को तयार हो वही सारी दुखों का नाश कर सकता है। जिसका अध्यान करके मनुष्य बुद्धिमान बनता है। यक्ष ने प्रश्न पूचा। युद्रिश्र ने उतर दिया, ऐसा कोई भी शास्त्र नहीं है, महान लोगों की संगती से ही मनुष्य बुद्धिमान बनता है। सचमच, परिश्थितियों से सीखने वाला और हर घटना से अनुभव हासिल करने वाला इंसान ही समझदार बनता जाता है। संसार में सबसे बड़े आश्चर की बात क्या है? यक्ष ने प्रश्न किया। युद्रिश्र ने उतर दिया, हर रोज आँखों के सामने कितने ही प्राणियों की मृत्तू हो जाती है। ये देखते हुए भी इंसान यही सोचता है कि मैं अमर हूँ। यही सबसे बड़ा आश्चर है। तो ये हैं जिन्दगी के सबसे महत्तुपूंड प्रश्न और उसके उत्तर जिसे हम सभी को अपनी आप से पूछते हुए जवाब भी देते रहना चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि हम इसे जरूर अपनी जिन्दगी में उतारने की कोशिश करेंगे। है ना। इनकी बक्षिश ने की है, इनकी कृपा ने की है। इसी का बहुत अच्छा प्रॉफिट, बहुत अच्छी जॉब लगी है, ये भी तो भाना है। तो भाना सिर्फ वो नहीं है जो मेरे अनुसार नहीं हुआ, वो भी है जो मेरे इच्छा में भी था और वो भी हो गया। तो एक तो ये नजरिया इनकी बक्षिश से मिलने लगा है। और दूसरा सद्गुरू की शिक्षाओं से इतना सिंपल जरूर हो गया आज की डेट में थाट प्रॉसेस की मुझे बस जो मेरी जिम्मेदारी है वो निभानी है। अब मुझे दुकान जाना है मानिए। तो दुकान पर जाना, जिम्मेदारी निभाना, अगर कोई अकाउंट से उनको देखना, सेल परचेस का खयाल रखना, उसके बाद क्या होगा, कोई आएगा, नहीं आएगा, इवेंचुली कितना आएगा, प्रॉफिट, हो सब इसके हाथ में है। लेकिन अपने करम से भाग कर अगर मैं इसके उपर कुछ डाल देता हूँ, तो मुझे लगता है उस बात से आज सद्गुर्ण ने मुझे बचा लिया। प्रॉफिरम ने एक्सेप्ट किया, कनेक्टिंग, अब्जर्विंग, एक्सेप्टिंग, एक्सेप्टिंग, फाइनली सरेंडरिंग, गुर्सिक दाबस एनना करतब, आपा अरपन कर देवे, कहे अवतार गुरू दा कम है, खाली चोली पर देवे, शर्त यही है कि जोली ख प्रणों के साथ लगाए रखना, हमेशा आपकी रजा को मानते हुए, करम, ग्यान और विवेक के संगम से करते हुए, और कनकन से शिक्षा पराब्त करते हुए, ऐसे ही अंतिम श्वास्तक सब की तोड़ने बे, make us an instrument of thy will, thy purpose and thy peace. इसी अरदास के साथ, एपिसोड को समाप् करते हुए, दीजिये इजाज़त राकेश को, पंकच को, नमस्कार, धन्रेविंकार. झाल